हे गाइस, चलिए आज हम बनाएँगे gajar ka halwa, वो भी बहुत आसान तरीके से झटपट बनने वाला। तो चलिए सबसे पहले हम दो किलो गाजर ले लेंगे। इसे अच्छे से धो के अच्छे से धो के हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। चलिए अब एक कढ़ाई ले लेंगे। कढ़ाई में दो चम्मच घी ऐड कर देंगे। घी को अच्छे से गर्म होने देना है। उसके बाद हम ये गाजर का कद्दूकस किया हुआ हलवा ये डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसका गाजर का पूरा पानी हम ऑब्जर्व होने देंगे, तब भी gajar ka halwa हम अच्छा और टेस्टी लगता है। इस प्रोसेस को होते होते कम से कम 10 से 15 मिनट लग सकते हैं। उसके बाद ही हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। अब हम मिल्क ले लेंगे। दो किलो गाजर के लिए हम वन लीटर मिल्क ले लेंगे। धीरे धीरे ऐड करते जाएँगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करके पकने देंगे लो टू मीडियम आंच पर। अब हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे। ये जो मैंने अमूल्य का आता है वो दो पैकेट ले लिया है। इससे क्या होता है, गाजर के हलवे में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और साथ में आप आ, कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। यहाँ मैंने काजू बादाम कट करके लिए ले, ले लिए दस से बारह। ये देखिए, ये जो दूध हमने ऐड किया है उसे हमें पूरी तरह से ऑब्जर्व होने देना है, मतलब पूरी तरह से गायब कर देना है। इस टाइम गैस को हम फास्ट ही रखेंगे। अब देखिए मिल्क पूरी तरह से ऑब्जर्व होने को आ गया है। अब हम इसमें शुगर ऐड कर देंगे। चीनी चीनी मैंने लिए डेढ़ कटोरी। आप अपने हिसाब से मीठा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। शुगर अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद हम मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। मैं यहाँ दोनों पैकेट ऐड कर रही हूँ। मिल्क पाउडर को आप थोड़ा सा दूध में मिलाकर भी ऐड कर सकते हैं। गुठलियाँ बन जाती है मिल्क पाउडर की, इसलिए इस प्रोसेस को हमें फास्ट फास्ट करना पड़ेगा।
ये देखिए मिल्क पूरी तरह से ऑब्जर्व हो चुका है। अब हम इसमें टू चम्मच घी ऐड करेंगे। थोड़ा सा साइड में हटा के हलवे को उसमें घी ऐड करेंगे। उसी घी में हम वो ड्राई फ्रूट डालेंगे, कुछ अलग से करने की ज़रूरत नहीं है। आँच को यहाँ लो करना है ताकि हम गाजर का हलवा हमारा जले नहीं। और अच्छे से रोस्ट करना है ड्राई फ्रूट को। रोस्ट होने के बाद अब हम इसे सब में मिक्स कर लेंगे। रोस्ट करने से क्या होता है, मतलब हल्का सा क्रंची क्रंची ये आता है, इसलिए थोड़ा सा घी में फ्राई कर दोगे तो अच्छा रहेगा। अब हम इसमें ये इलायची पाउडर ऐड कर देंगे, जो मैंने पहले से कूट के रखी हुई थी। अब आप इसी टाइम खोया भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन गाइस यकीन मानिए खोया नहीं भी ऐड करोगे तो भी वही टेस्ट आएगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो लीजिए गाजर का हलवा हमारा रेडी है।